राम राम जी, जय हिंद साथियों, मैं deepak chandila और आज वीडियो बनाने का मेन मुद्दा, वीडियो बनाने का मेन मुद्दा ऐसा साथियों जिसने पूरे भारत देश की जनता का ही नहीं बल्कि पूरे विश्व की जनता के दिल और रूह को झकोड़ के फेंक दिया है। मुद्दा आप सभी को अच्छी तरीके से पता है, जो सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल है। साक्षी नाम की 16-17 साल की लड़की को एक दरिंदे ने बड़ी बेरहमी से चाकू घोप घोप पर बीच सड़क पर उसकी हत्या कर दी भाई, और हत्या भी उन गंडीन के सामने कर दी, उन कायर के सामने कर दी जिनके बारे में हम अपनी जिंदगी भर सोचते रहते हैं कि अगर यूं काम कर लेंगे तो यार लोग बाग जन कहा सोचेंगे, जन ये कहा कहेंगे। बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि उन गंडीन ने, उन कायरन ने कुछ ना कहा और ना उन्होंने कुछ करा। वो लड़की बच सकती थी साथियों, वो लड़की बच सकती थी, वो ऐसे बच सकती थी अगर वहां मौजूद एक एक कायर और गंडी अगर ये सोच लेता ना अपने मन में कि जिस पर वार किए जा रहे हैं ये बच्ची किसी और की नहीं बल्कि खुद की मेरी बेटी है। वो लड़की बच सकती थी साथियों अगर वहां मौजूद एक एक कायर ये सोच लेता कि ये जो धारदार वार करने वाला कोई लड़का कोई और नहीं बल्कि मेरा खुद का लड़का जो किसी लड़की को मार रहा है, तो ये लड़की बच सकती थी साथियों। पर बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि किसी में इतना दिल नहीं था, ना चार आदमी में मिलकर एक दिल था, ना दम था कि उस अकेले आदमी को रोक सके कोई। क्या इतनी ज्यादा जान ही क्या वहां में इतना ज्यादा धवा लगा धी का चौदह कि चार आदमी मिलकर उसे रोक ना सके? यार इतनी जान तो ना होएगी। बड़े लॉजिक के साथ हमें सोचना पड़ता है साथियों कि आज मैं एक बात बताता हूं आपको। एक सोशल मीडिया पर एक पोस्ट और वायरल है जिसे बड़े स्टेटस पे, अपने व्हाट्सएप के स्टेटस पे सब अपने लगा के उसे दुख जाहिर कर रहे हैं। कार्टूनिस्ट पोस्ट है कि लोग बाग क्या कहेंगे वाली वो जो पोस्ट है। <clears throat> तो मैं एक बात बता दूं साथियों आपको, स्टेटस का जो ये सिंबल चल रहा है ना आजकल, स्टेटस बनाने के चक्कर में ही ना भारत देश की आधी जनता के दिमाग में भौकाल मचा पड़ा है, और ये बात हकीकत है। हम अपना स्टेटस बनाने के लिए ना कुछ भी कर सकते हैं। हम ये सोचते हैं कि सोसाइटी में अगर हमारा बड़ा घर होगा, हमारे पास बड़ी गाड़ी होगी, तो यार हमारी बहुत ज्यादा रेपुटेशन होगी। पर मैं जब मेरे दिल के अंदर ही जगह ना होएगी किसी के लिए, जब मेरे अंदर का जमीर ही ना जग पाएगा, तब वह कोटियर बंगले का मैं अपनी गांड में भरूंगा। लोग बागन के दिमाग में यूं चीज नहीं उतर रही। आज की डेट में हमारे आइडियल बने पड़े हैं। सोलह सत्रह, सोलह सोलह साल के, सत्रह सत्रह साल के लड़कों के ना आइडल बने पड़े हैं। एमसी स्टैन जैसे रैपर, मैं बस्ती का हस्ती ब्रो, ये भड़वे कर रहे नकली शो, इस तरह के बंदे ना हमारे आइडल बने पड़े हैं अब सोलह सोलह सत्रह साल के। इस देश, देश इस राह पे जा रहा है अब। वो क्यों बने पड़े हैं हमारे आइडल? क्योंकि वो सोशल मीडिया के थ्रू वो उसमें जा चुके हैं, बिग बॉस जैसे रियलिटी शो में जा चुके हैं, बड़े शो में, इसलिए वो सोलह सत्रह साल के लड़कों के आइडल बन गए। पर वहीं एक गरीब आदमी बेचारा फटे कपड़े पहन के किसी रोड के किनारे बैठा हुआ है, अपने बच्चे को हाथ में लेके बैठा बांसुरी बजा रहा है, अच्छी बांसुरी बजा रहा है, पर वो उनके लिए कुछ नहीं है। वो क्यों नहीं है? क्योंकि वो गरीब आदमी बेचारा, उसे पूछ कौन रहा है? कुत्ता भी ना मूत रहा की बांसुरी पे, तो वह पूछने का मतलब क्या है?
इस घटना को होने के पीछे का कारण एक बताना चाहता हूं साथियों, बड़े ध्यान से देना इस मुद्दे पर। इस घटना को होने कहीं ना कहीं सत्तर से पिचहत्तर प्रतिशत हाथ सोशल मीडिया का है, क्योंकि हम बिना कुछ सोचे समझे अब बहुत ही कम उम्र में, कम उम्र में अपने बच्चों के हाथों में मोबाइल दे देते हैं। महज ये होता है कि आजकल सत्रह सत्रह साल के, अट्ठारह अट्ठारह साल के लड़के नशे के भी आदी हो रहे हैं। नशे के आदी होने के कारण वो चार लौंडा अपने पीछे खड़ी करें, दोस्त की फॉर्च्यूनर गाड़ी अगर मंगवाएंगे, वहां के पीछे सामने खड़े होकर रील बनाएंगे, तू बदमाशी में आगा छोरे, तेरा नाम तो होगा छोरे। वो फिर अपने आप इतना तगड़ा बदमाश समझन लगे, अपने आगे सब चूतिया समझन लगे। वो रॉकी भाई वाले कैरेक्टर में इतना घुस जावे कि वो अपने आप फिर रॉकी भाई समझन लगे कि तेरे सामने अगर चार पांच आगे तो सब पीट देगा। उसके अंदर आत्मा आ जाती है फिर ऐसी। लड़कियों का भी यही सीन है भाई। वो सोलह सत्रह साल की लड़की साक्षी नाम की, वो उसने टेंथ क्लियर करी, तीन चार साल से वो रिलेशनशिप में भी थी। मैं ये नहीं कह रहा, मैं किसी की आत्मा को ठेस नहीं पहुंचा रहा, ना मैं उसके घर वालों को किसी तरह का ठेस पहुंचा रहा, मैं बस सिर्फ और सिर्फ एक पॉइंट पे बात कर रहा हूं, एक मुद्दे पे बात कर रहा हूं, जिसे समझना बहुत जरूरी है, शायद आपके लिए भी हमारे लिए भी। और लोग बागों से भी ये बात कहना चाहता हूं कि ये कायरता का जो कोट पैंट पहन रखा ना तुमने, जो चोला ओढ़ रखा है, इसे उतार के फेंक दो, नहीं तो या तुम यही समझोगे कि यार जब हमारी सड़ी सर पड़ी बात आएगी, जब हमारे दिल पे बीतेगी, जब हम जब भी कुछ एक्शन लेंगे। अरे भाई, कुछ स्टेटस मेंटेन करने से कुछ फायदा नहीं है। हमारे आसपास क्या हो रहा है, जो हमारे सामने होता हुआ हमसे रोका नहीं जा रहा, तो फिर क्या काहे का स्टेटस, काहे का मैं इंसान हूं यार। तब वहां बचा सकते थे आराम से, वो बच जाती लड़की, बाद में मैटर भी क्लोज हो जाता है। उस लड़के ने बीस साल की उम्र में ये सोच लिया कि यार मैं एक का मर्डर कर देता हूं इस लड़की का, इसने मुझे प्यार में धोखा दे दिया, मैं इतना डिप्रेशन में चला गया, ये वो। तो इस तरीके से हमारा देश इस गतिविधि की तरफ है, यूथ जनरेशन हमारी। यार भाई हमें समझ में नहीं आता, मैं सच बता रहा हूं, एक बार सोच के देखना, अपने दिमाग पर जोर दे के देखना कि यार हम अब किस तरीके से हम अपना आइडल मान रहे हैं। सोलह सोलह सत्रह साल की लड़कियां उर्फी जावेद, पूनम पांडे हर जैसी रोड पे घूमने वाली, जो अधनंगे कपड़े पहन के घूमने वाली लड़कियों को अपना आइडल समझ रहे हैं। ओए होए, इन्होंने इतना तगड़ा इन्फ्लुएंस कर दिया, इनमें इतना तगड़ा टैलेंट है, अंग प्रदर्शन करने का इतना तगड़ा टैलेंट है कि भाई ये हमने अपने आइडल समझ लिए। और वहीं हमारी यूथ जनरेशन इस भंवर में और इस बवंडर में फंसती जा रही है। जिसे बात समझ में आ रही हो ठीक है, नहीं समझ में आ रही हो तो भाई मेरा कोई कुछ ड्रामा ना, ना रिश्तेदार लिखट रहा, ठीक है। बस मैं सिर्फ और सिर्फ ये गुस्सा और ये अग्रेशन होने का सिर्फ और सिर्फ ये कि यही कारण है कि अगर हम चाहते, अगर हम कायरपना ना दिखा के अगर थोड़ा एक्शन ले लेते उस टाइम पे, तो उस लड़की की जान बच सकती थी। अगर उसके घर वाले भी उस लड़की पर ध्यान देते थोड़ा सा कि वो तीन चार दिन से अपनी सहेली के साथ अलग रह रही थी, अगर इस चीज को थोड़ा सा मैटर को समझ के चलते तो ये गतिविधि होती ही नहीं भाई।
ठीक है, अब बाद में हम अपने पोस्ट जाहिर करें, दुख जाहिर करें, स्टेटस लगाएं, वहां तक कोई फायदा ना है, कुछ भी फायदा ना है। उसे अपने पिछवाड़े में बल लो या मिक्सी में उसका जूस बना के, काढ़ा बना के, करेला की गैल डाल के पी जाओ उसे, ठीक है। पर मेरे हिसाब से तो सबसे पहले तो जो घूंट तुम्हें पीने की जरूरत है ना, वो अपनी कायरता घूंट पीने की जरूरत है पूरे हिंदुस्तान की जनता के लिए। राम राम जी, जय हिंद, जय भारत। अरे वीडियो उन तक जरूर पहुंचा देना जो वहां घूम रहे थे ना, जो एंटरटेनमेंट का पूरा लॉजिक, जो पूरा हैलोजन जैसी लाइट वाली आंख उन्होंने अपना वहीं गड़ा के रखी हुई थी, उस तक जरूर पहुंचा देना ये। और उन 16-17 साल के लड़के जो आजकल अपने आप को आइडल समझ रहे हैं, उनको जो आजकल गंदे गंदे गाने गा गा के हमारे आइडल बन पड़े हैं छपरी पपरी से हर, उन तक जरूर पहुंचा देना ये वीडियो। जिसे बात समझ में आ रही हो वीडियो आगे पहुंचा देना, नहीं समझ में आ रही हो ना तो इस वीडियो को काट देना और मुझे अनफॉलो जरूर कर देना। राम राम जी, जय हिंद, जय भारत। या की बहन के टाट या के।